हाँ जी भाइयों, कैसे हो? आज आपके लिए black pardus, black pardus, शायद मैं इसको सही ना पढ़ पा रहा हूँ, पर्डस, पर्डस या पर्डस, किंग ऑफ रम्स। चलो भाइयों आज देखते हैं किंग ऑफ रम्स। ये किंग ऑफ रम्स आज लेके आया हूँ आपके लिए। 42.8 अल्कोहल और 75% प्रूफ, जैसे कि हर बोतल पे मेंशन होता है। फॉर सेल इन पंजाब, एक सौ अस्सी एम एल का क्वार्टर भाइयों। और ये लुधियाना पंजाब में आज मेरे को डेढ़ सौ रुपये में मिला है भाइयों। और पैकिंग इसकी बिल्कुल देसी टाइप सी है, चीप पैकिंग है भाइयों, बिल्कुल बकवास ही पैकिंग है। पैकिंग में इसको बहुत कम नंबर दूंगा आज मैं, पाँच में से ढाई नंबर दूंगा। और इस पर जैसे कि पैंथर की फ़ोटो बनी हुई है और इस पे ऊपर लिखा है blended with sugar cane juice spirits malts, मतलब शुगर केन का जूस, गन्ने का जूस जिसे बोलते हैं, और मोलासिस होता है वो, उससे rum बनाई जाती है। तो ये एक शुगर केन के जूस से rum बनती है ये। और जैसा कि मैंने बताया डेढ़ सौ रुपये में आज लुधियाना पंजाब में ली है मैंने। और जैसे कि सर्दियाँ शुरू हो चुकी हैं भाइयों, rum सर्दियों में शरीर के लिए बहुत अच्छी होती है और आर्मी में इसका बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। फ़ौजी भाई हमारे बहुत rum पीते हैं और जो ठंडे इलाके होते हैं तो वहाँ इसकी ज़्यादा कंजप्शन होती है, तो सर्दी से बचाती है rum. और जैसा कि ऊपर लिखा है किंग्स ऑफ रम्स, तो आज देखते हैं किंग ऑफ रम्स क्या चीज़ है। और पंजाब संगरूर की बनी हुई है। तो ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए चलिए आज आपके साथ इसे एंजॉय करते हैं। पहली दफ़ा आज अपने चैनल पे darubazz पे rum का रिव्यू लेके आए भाइयों, तो देखते हैं ये rum कैसी है। जैसा कि पहले बता रहा था भाइयों, पैकिंग इसकी मेरे को बिल्कुल भी पसंद नहीं आई। पैकिंग में इसको अभी वीडियो शुरू ही की है तो पैकिंग में इसको तीन से कम ही नंबर देंगे, इसको ढाई नंबर ही देंगे भाइयों। पैकिंग बिल्कुल देसी है, लिखा है इसके ऊपर है किंग ऑफ रम्स, और पैकिंग इतनी बकवास। तो या तो ये इनको ये लाइन नहीं लिखनी चाहिए थी, या फिर इसको किंग की तरह पैकिंग बढ़िया बनानी चाहिए। और आज साथ में कुछ नमकीन, टेढ़े मेढ़े बिंगो और सैलड लेके बैठे हैं भाइयों। तो आज चलिए आपके साथ rum को एंजॉय करते हैं। पहली दफ़ा अपने चैनल पे darubazz पे rum black pardus king of rums. Cheers भाइयों।
पहले कि आपको बता दूं भाइयों, टेस्ट बहुत ही हैश है इसका, बहुत तेज़ स्मेल और बहुत तेज़ टेस्ट, बहुत हैश टेस्ट है। तो ये बिल्कुल भी नॉर्मल नहीं होने वाली। जो मेरे भाई थोड़ा हैश तेज़ पीना नहीं पसंद करते तो ये उनके लिए नहीं है बिल्कुल भी। तो इसका टेस्ट बिल्कुल भी स्मूथ नहीं है, स्मेल बहुत तेज़ है। पहले पैक के घूंट नहीं बता दिया कि इसका टेस्ट। तो ये जिनको टेस्ट की प्रॉब्लम रहती है उनको तो ये बिल्कुल भी पसंद नहीं आने वाली। आज तक जितने भी रिव्यू किए हैं तो उसका पहले ही सिप में टेस्ट का पता लग गया कि ये बिल्कुल भी नॉर्मल नहीं होने वाली। और कलर इसका गोल्डन, कलर इसका बिल्कुल गोल्डन गोल्डन कलर आया भाइयों, कलर बिल्कुल परफेक्ट है इसका। और जैसे कि इसको पैकिंग में नंबर दिए हैं, तो वीडियो अभी शुरू ही हुई है तो मेरे को शायद ज़्यादा मशक्क़त नहीं करनी पड़ी कि मैं आपको इसके बारे में बता पाऊँ। और वैसे ही इसको टेस्ट और स्मेल में भी वैसे ही नंबर देंगे, पाँच में से तीन नंबर देंगे भाइयों। स्मेल बहुत तेज़ है और टेस्ट भी बहुत इसका तेज़ हैश किस्म का टेस्ट है। तो आप अगर ये ट्राई करें तो साथ में ज़रूर कुछ अच्छा लेके बैठें कि खाने की बहुत ज़रूरत पड़ेगी इसके साथ। और अभी मेरी जैसे फेवरेट सैलड में मूली तो है ही है, मूली का मौसम है और मूली मेरे को बहुत पसंद है। चलिए अभी दूसरा पैक लगाते हैं, साथ में आपसे बातें करते हैं। सॉरी भाइयों, पैक तो पहला ही था, दूसरा सिप लगाना था। तो आज मेरे भाई कौन सा ड्रिंक लेके बैठे हैं तो वो ज़रूर कमेंट में मेंशन कीजिए। और जो मेरे भाई नए देख रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, शेयर करिए और खुद भी इंजॉय करिए और अपने दोस्तों को भी इंजॉय करवाइए। मेरे साथ महफिल लगाइए और नए नए विस्की, बियर, rum का रिव्यू आपके लिए लेके आते रहेंगे। और जो मेरे भाई पुराने देख रहे हैं तो वो कमेंट करें, लाइक करें, तो अपना कमेंट में ज़रूर बताएं कि आज वो क्या एंजॉय कर रहे हैं, क्या खा रहे हैं और कौन सा ड्रिंक ले रहे हैं। तो ये बिल्कुल ही पहली बार मार्केट में नया ब्रांड देखा भाई rum में। rum का नाम आते ही दिमाग में ओल्ड मोक आती है दिमाग में। और मैं भी आज ओल्ड मोक के मन मूड में गया था, पर मेरे को आज मार्केट में ये दिखी, तो मैंने कहा चलो ओल्ड मोक का रिव्यू फिर करेंगे, आज इसका रिव्यू करते हैं। तो पैकिंग, टेस्ट और स्मेल में तो ये कोई नंबर नहीं ले पाई, तो बाकी तो इसके सरूर क्या रह गया। सरूर भाइयों तीसरे पैक के बाद ही बता पाऊँगा। सर्दियाँ उन्हें पूरे जोर पे हैं भाइयों। इस बार अच्छी सर्दी की उम्मीद है और सर्दी में दारू पीने का मज़ा ही अलग होता है। नॉन वेज खाने का मज़ा, फ़िश खाने का मज़ा और दारू का मज़ा ही सर्दी में अलग होता है।
तो अगली वीडियो जल्दी लेके आऊँगा भाइयों आपके साथ, किसी अच्छे से नॉन वेज के साथ, कोई चिकन या मटन या फ़िश, कोई भी अच्छी सी आइटम तो आपके साथ एंजॉय करेंगे, महफिल लगाएंगे। तो आप कमेंट में ज़रूर बताइए भाइयों, आपको ड्रिंक के साथ क्या अच्छा लगता है, चिकन अच्छा लगता है या फ़िश अच्छी लगती है, या आपका चिकन किस स्टाइल में अच्छा लगता है, तो आप ज़रूर बताएं। तो ज़रूर उसी टाइप का चिकन शेयर करेंगे आपके साथ। बाकी भाइयों, मैं पहले भी अपनी वीडियो में बता चुका हूँ कि ये सिर्फ इंजॉयमेंट के लिए रिव्यू किए जाते हैं, तो ना कोई मैं प्रोफेशनल हूँ कि आपको प्रोफेशनली रिव्यू बता पाऊँ, तो ये सिर्फ इंजॉयमेंट के लिए रिव्यू किए जाते हैं। तो मैं ना ही दारू को प्रमोट करता हूँ, और ये तो एक आप लोगों के साथ मिलने जुलने का एक और मस्ती का एक बहाना है भाइयों। तो मैं कभी भी किसी भी नशे को प्रमोट नहीं करता भाइयों। तो आपसे भी यही बेनती करूँगा कि आप भी लिमिट में पिएं, एंजॉय करें, कम पिएं और पी के कभी भी गाड़ी मत चलाएं, क्योंकि आपका भी घर पे कोई इंतज़ार कर रहा है। तो जहाँ तक हो सके घर पे ही पिए, घर पे अपनी फैमिली के साथ एंजॉय करें, बाहर ना पिएं और गाड़ी तो बिल्कुल मत चलाएं। तो मेरी यही आप सबसे बेनती है कि इसको एंजॉयमेंट के लिए पिएं, नशे के तौर पे मत लें और इसको लिमिट में पिएं, जिससे आपका परिवार भी खुश रहे, आप भी खुश रहें और आपके साथ ऐसे ही महफिलों का दौर चलता रहे। तो मेरे कुछ व्यूअर्स अब्रॉड से भी मेरे को मैसेज कर रहे हैं, तो उनका भी बहुत बहुत धन्यवाद, thank you कहना चाहूँगा कि मेरे फॉलोअर्स अब्रॉड में भी हैं, इंडिया में तो हैं ही हैं, पंजाब में भी हैं, तो बाहर से भी मेरे चाहने वाले हैं अब मेरे को डिमांड कर रहे हैं, अलग अलग तरह के ब्रांड, अलग अलग तरह की उनकी डिमांड आ रही है। तो मैं कोशिश करूँगा कि उनकी भी डिमांड को पूरा करूँ और आपके साथ ऐसे ही महफिलों का प्यार भरा दौर इसी तरह चलता रहे। तो दूसरा पैक तैयार है भाइयों, तो चीयर्स एक दफ़ा फिर दूसरे पैक के लिए। आज एक और न्यूज़ आपके साथ शेयर करना चाहूँगा, क्योंकि ये पंजाब से रिलेटेड है और पंजाब के हर उस बंदे से रिलेटेड है जो फार्मर किसानों से प्यार करता है, कि किसानों और किसानों का संघर्ष चल रहा है और कई जगह हरियाणा में पुलिस और किसानों में मुठभेड़ हो रही है और किसान दिल्ली की तरफ बढ़ रहे हैं, खास करके पंजाब के किसान, क्योंकि यह मुद्दा पंजाब से जुड़ा है। तो मैं हर मेरे चाहने वाले को या मेरे देखने वाले व्यूअर को मैं यही मैसेज देना चाहूँगा कि ये पंजाब का मुद्दा नहीं, ये सारे इंडिया का मुद्दा है भाइयों। तो आप सब पंजाब के फार्मर, पंजाब के किसानों के साथ खड़े हों, उन्हें सपोर्ट करें, क्योंकि ये बहुत ही मुश्किल भरा दौर है भाइयों। और सेंटर की गवर्नमेंट जो कि पंजाब और पंजाब के किसानों को उनका हक नहीं दे रही, उनकी बात नहीं सुन रही, तो आप उन्हें सपोर्ट करें, क्योंकि पंजाब है तो हिंदुस्तान है भाई। पंजाब की वजह से ही इतनी एग्रीकल्चर या इतना, इतनी फसल जो कि पूरे एक इंडिया को खिला रही है। तो ये सब उन्हीं मेहनत कर मेहनत कश किसानों की वजह से है भाइयों। पंजाब के बहुत ही मेहनती लोग हैं और उन्हें उनका हक मिलना चाहिए। तो सेंटर की गवर्नमेंट, मोदी गवर्नमेंट से भी मैं यही कहूँगा कि आप थोड़ा धैर्य रख के उनको, उनकी बात सुने, उनकी बात माने, सुने नहीं माने। पंजाब का किसान, पंजाब के लोग हर वक्त देश के लिए मर मिटने के लिए तैयार रहते हैं भाइयों। अगर उनकी बात सेंटर की गवर्नमेंट नहीं सुनेगी तो ये देश के लिए भी बहुत बुरा होगा और मैं तो कहूँगा कि ऑल ओवर वर्ल्ड के लिए बहुत बुरा होगा। तो इसका हल जल्द से जल्द सेंट्रल गवर्नमेंट को देखना चाहिए और ये संघर्ष संघर्ष ना रहे और जल्दी इसका समाधान होना चाहिए। तो मेरे व्यूवर्स से मैं, जो मेरे चाहने वाले हैं, मेरे देखने वाले व्यूवर्स हैं, उनको तो मैं अपील करूँगा ही कि उनका साथ दें, उनके हक़ में खड़ें। तो बीइंग ए पंजाबी मैं तो उनके साथ हूँ ही, और आप सब लोगों को भी जो इंडिया में देख रहे हैं या जो बाहर देख रहे हैं उनसे भी अपील करूँगा कि आप ज़ोर शोर के साथ पंजाब के किसानों के साथ खड़े हों और जो उनकी मांगें हैं वो पूरी की जाए और उनको उनका हक ज़रूर मिले। बस मैं यही कहना चाहूँगा। तो ये एक बहुत ही बड़ा मुद्दा है, इसकी तरफ ज़रूर जल्द से जल्द ध्यान दे के इसको सुलझा लेना चाहिए, नहीं तो ये पंजाब के लिए और इंडिया के लिए बहुत बुरा होगा। और इतिहास में अगर इसका जल्दी समाधान ना हुआ तो यही दिन काले अक्षरों में लिखे जाएंगे भाइयों। तो आप सबसे यही उम्मीद है कि आप पंजाब के किसानों के साथ ज़रूर खड़े हों और उम्मीद करते हैं परमात्मा से इसका समाधान भी जल्दी हो, तो ताकि इसी तरह हम पंजाबी इंजॉय करें और इंजॉय करते रहें।
ड्रिंक के साथ भाइयों सैलड का मज़ा एक आनंद ही अलग ही आनंद देता है। तो सैलड में बहुत मज़ा है। मैं आप सबसे भी यही कहूँगा कि आप खाएं कुछ भी पर सैलड ज़रूर साथ में लें। तो भाइयों <clears throat> मैं आपको बता दूं कि अभी दूसरा पैक ख़त्म होने ही वाला है। तो इसने अपना रंग दिखा दिया भाइयों। तो ये अभी जैसा कि मैं हर वीडियो में बताता हूँ कि सर चढ़ के नाच रही है। तो दूसरा पैक ख़त्म करके आपसे बात करता हूँ। तो ये भाइयों ये rum में <clears throat> इसको पैकिंग में, कलर में, टेस्ट में बिल्कुल भी पसंद नहीं आई, तो ये अपना रंग ज़रूर दिखा रही है भाइयों। ये दूसरे पैक में ही सर चढ़ के नाच रही है और पूरा मज़ा दे रही है भाइयों। वो इसके साथ ही तीसरा पैक लगाते हैं, जैसे कि इसको पीने में बड़ा मज़ा आ रहा है। टेस्ट भी इसका मेरे को पसंद नहीं आया, पैकिंग भी इसकी पसंद नहीं आई, बट एंजॉयमेंट के लिए जो ये चीज़ मज़ा आ गया इसको एंजॉय करके। सरूर में भैया उसके पूरे नंबर हैं। सरूर में इसको पाँच में से चार नंबर देते हैं भैया। बाकी इसका मेरे को कुछ भी पसंद नहीं आया, बट इसने दो पैग में ही मेरे को पूरे क्वार्टर का मज़ा दे दिया। और सरूर में इसकी कोई कमी नहीं है।
तो मैं ये आपको ये फुली रिकमेंड तो नहीं करूँगा, पर हाँ इसको आप कभी मौका मिले तो एंजॉय कर सकते हैं। कभी भी आपको किसी भी ठेके पे मिले तो इसको आप चेंज के तौर पे कभी कुछ चेंज करने का मन हो, कुछ अलग पीने का मन हो, तो उस तौर पे आप इसको टेस्ट कर सकते हैं। ये rum किंग ऑफ rum को मैं फुली रिकमेंड नहीं करता, पर हाँ इसे आप एंजॉयमेंट के लिए कभी ना कभार इसे चेंज कर सकते हैं, पी सकते हैं। कभी आपको ये ठेके पे मिल जाए तो आप इसको एंजॉय ज़रूर करिए, क्योंकि सुरूर में इसके पूरे नंबर हैं भाइयों। तो इसके साथ ही वीडियो ज़्यादा लंबी ना करते हुए तीसरा पैक आपके साथ लेते हैं और मिलते हैं किसी नए ब्रांड के साथ किसी नई वीडियो में। तब तक शब्बा खैर, गुड नाइट, बाय बाय।